Okay guys, so welcome back again and इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आप ब्रेन की ct scan की रिपोर्ट को कैसे पढ़ सकते हो, दिमाग की ct scan की रिपोर्ट को कैसे इजीली इंटरप्रेट कर सकते हो, तो इसके बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इसमें पहला यहाँ पे लिखा है ct scan ऑफ ब्रेन और इसके बाजू में लिखा है प्लेन स्टडी। मतलब क्या? प्लेन स्टडी मतलब कि यहाँ पे बिना डाई इंजेक्ट किए ही ये ct scan की रिपोर्ट है वो बनाई है। मतलब कि पेशेंट में अगर डाई इंजेक्ट करते हैं तो उसको बोलते हैं कॉन्ट्रास्ट इन्हेंसेड ct scan, जिसमें जो डाई है वो पेशेंट को पिलाते हैं ओरली या फिर वो इंट्रावेनसली उसमें इंजेक्ट करते हैं और फिर दो से तीन मिनट बाद उसका जो उसका जो ct scan निकालते हैं तो उसको बोलते हैं कॉन्ट्रास्ट इन्हेंसेड ct scan. यहाँ पे बिना डाई के है इसलिए यहाँ पे लिखा है प्लेन स्टडी। देन यहाँ पे नीचे लिखा है M S C T imaging was perform and using sub millimetre thin contiguous axial plane axial plane scan of brain from base to vertex. मतलब कि ये जो ct scan की रिपोर्ट मैं आपको समझा रहा हूँ ये नीचे से ऊपर, बेस टू वर्टेक्स, नीचे से ऊपर का है। ओके, और यहाँ पे uh, जो एक्सियल कट्स होते हैं, मतलब कि ct scan मतलब क्या, तो ct scan मतलब कि वो ऐसे स्लाइस में आपका जिसका ct scan करना है उस भाग का छोटे छोटे कट्स लेके फिर उसका इमेज बनता है। मतलब कि फिर यहाँ पे देखे तो सब मिलीमीटर मतलब क्या, तो मतलब कि एक एम एम से कम जो एक्सियल कट्स होते हैं उनके बीच की जगह, मतलब कि अगर छोटे छोटे कट्स लेते हैं तो ज़्यादा डिटेल में आपको पता लगता है। एम एस सी टी मतलब कि multi slice CT scan. Okay, यहाँ पे देखें तो एच आर सी टी मतलब हाई रिजोल्यूशन ct scan भी आ सकता है और यहाँ पे जो सब मिलीमीटर लिखा है तो उससे ज़्यादा भी हो सकता है, फाइव एम एम हो सकता है या फिर थ्री एम एम हो सकता है, या फिर कट्स जो है वो अलग अलग रह सकते हैं, मतलब कि उनके बीच की जगह अलग अलग रह सकती है। इस वीडियो में मैं आपको चार से पांच चीज़ों के बारे में डिस्कस करूंगा, बाकी के जो रहेंगे वो हम दूसरे वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इसमें नीचे से स्टार्ट करते हैं। तो इसमें लिखा है बॉनी कैल्वेरियम। बॉनी कैल्वेरियम मतलब कि ब्रेन के आसपास का जो बॉनी स्ट्रक्चर है, बॉनी जो लेयर है, हड्डी है ब्रेन का, तो उसको बोलेंगे बॉनी कैल्वेरियम। जिसमें देखें तो आगे का जो होता है फ्रंटल बोन जिसको बोलते हैं, फ्रंटल हड्डी है, आगे का हड्डी है। देन बाजू का रहता है पेरिएटल बोन होता है, और पीछे का जो होता है उसको बोलते हैं ऑसिपिटल बोन। तो इसमें क्या देखना रहता है, तो इसमें नॉर्मली देखें तो फ्रैक्चर वगैरह नहीं हुआ है वो सब देखना रहता है। ओके, तो यहाँ पे आप इमेज में देख सकते हो नॉर्मली जो ct scan है वो कुछ इस तरह दिखता है, और यहाँ पे जो बोन होगा मतलब कि हड्डी है वो ऐसे चमकीला वाइट दिखेगा। ओके, चमकीला सफ़ेद दिखेगा। और यहाँ पे एक्यूट कंडीशन में ब्लड भी ऐसे चमकीला ला चमकीला सफ़ेद दिखता है, चमकीला वाइट दिखता है। मतलब एक्यूट कंडीशन मतलब क्या, एक्यूट कंडीशन मतलब कि आप में तीन चार दिन में कोई एक्सीडेंट की वजह से या फिर कोई और कंडीशन की वजह से जो खून जम जाता है दिमाग के अंदर, तो वो भी वाइट रंग का दिखता है। बाद में अगर देखें तो पाँच से लेके दो हफ्ते के बाद देखोगे आप तो वो वहाँ पे ऐसे बाद में फिर वो ऐसे ग्रे रंग का दिखता है। उसके अलावा देखें तो ब्रेन की जो टिश्यूज़ है, पेरेंकाइमा है, वो भी ग्रे रंग की होती है। उसके अलावा देखें तो यहाँ पे उसके अलावा देखें तो खून के सिवाय जो कोई फ्लूइड है हमारे दिमाग के अंदर जम गया है या फिर जो वेंट्रिकल्स के अंदर सीएसएफ होता है, सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड होता है, तो वो सभी भी काले रंग का दिखता है। ओके, तो यहाँ पे बोनी कैल्वेरियम में हमें देखना होता है कि कहीं पे फ्रैक्चर तो नहीं हुआ, वो भी हम इजीली देख सकते हैं कि उसकी लाइनिंग में कहीं के कहीं पे क्रैक लग गया है तो फ्रैक्चर को इंडिकेट करता है। ओके, जैसे कि फ्रंटल बोन में देख सकते हो आप इमेज में, देन पेरिएटल बोन में हो सकता है ऐसा, देन ऑसिपिटल बोन है तो उसमें भी ऐसा फ्रैक्चर हो सकता है। दूसरा पैरामीटर्स है, मतलब दूसरी चीज़ जो देखनी होती है वो होती है हेमरेज या फिर हिमेटोमा तो नहीं बन गया है, दिमाग के अंदर खून तो नहीं जम गया है, वो सभी कंडीशन को देखना होता है। मतलब हेमरेज को तो नहीं हुआ है तो उसको बोलते हैं इंट्राक्रेनियल हेमरेज। तो इसमें अलग अलग प्रकार के हेमरेज किस जगह पे होते हैं उस हिसाब से अलग अलग नाम होते हैं। जैसे कि इसको समझने से पहले आपको समझना होगा कि जो नॉर्मली क्या रहता है कि हमारा दिमाग है उसके ऊपर हड्डी होता है, फिर उसके नीचे तीन लेयर होते हैं, तीन स्तर होते हैं, जिसमें ड्यूरामेटर होता है, एरेक्नोमीटर होता है और पियामेटर होता है। ओके, तीन लेयर होते हैं, ड्यूरामेटर, एरेक्नोमीटर और पियामेटर। फिर उसके नीचे होती है ब्रेन की टिश्यूज़, जो पैरेन्काइमा होती है वो सभी। ओके, तो यहाँ पे अगर ड्यूरामेटर के ऊपर के हिस्से में खून जम गया है, मतलब कि जो हड्डी वाला भाग है और ड्यूरामेटर के बीच में जो खून जम जाता है तो उसको बोलते हैं इपी epidural haematoma. और आप इमेज में देख सकते हो वो कुछ इस तरह दिखता है epidural haematoma, और वो ऐसे लेमन के जैसा नींबू की तरह दिखता है। ओके, मैंने आगे बताया कि तीन दिन से कम के समय में जो खून जमता है वो ऐसे वाइट दिखता है। ओके, अगर ज़्यादा समय लग गया है उसका पाँच दिन या फिर उससे ज़्यादा, दो वीक से ज़्यादा हो गया है तो वो फिर ऐसे ग्रे रंग का दिखता है। ओके, दूसरा है subdural haematoma. तो subdural haematoma मतलब कि जो ड्यूरामेटर होता है उसके नीचे और जो एरेक्नोमीटर होता है, हमने जो तीन लेयर बोले उसमें पहला होता है ड्यूरामेटर, देन दूसरा होता है एरेक्नोमीटर। तो ड्यूरामेटर और एरेक्नोमीटर के ऊपर के हिस्से में जो खून जम जाता है तो उसको बोलते हैं सब subdural haematoma. तो वो ऐसे केले आकार का दिखता है, ऐसे बनाना शेप का दिखता है, आप इमेज में देख सकते हो। देन आगे और भी ऐसे हिमेटोमास होते हैं जैसे सब एरेक्नॉइड हिमेटोमा। तो सब एरेक्नॉइड हिमेटोमा में जो एरेक्नोमीटर होता है, दूसरा लेयर होता है, उसके नीचे खून जम जाता है तो उसको बोलते हैं सब एरेक्नॉइड हिमेटोमा। वो कुछ इस तरह होता है, आप इमेज में देख सकते हो। आगे एक और होता है इंट्रापेरेंकाइमल हिमेटोमा, जिसमें इंट्रापेरेंकाइमल हिमेटोमा या फिर इंट्राक्रेनियल हेमरेज, जो कि बीपी की ब्लड प्रेशर की कंडीशन में देखने को मिलता है। और जब ये क्यों होता है? तो मेनली देखें तो ये जब हाई ब्लड प्रेशर होता है तो उसकी वजह से जो खून की नस है फट जाती है, तो उसकी वजह से यहाँ पे आप में लकवा भी मार सकता है, स्ट्रोक की कंडीशन बन सकती है। तो उसको डायग्नोज करने के लिए हाई बीपी के बाद में ct scan करते हैं, वो इसलिए करते हैं कि यहाँ पे कोई हेमरेज तो नहीं हो गया है, इंट्राक्रेनियल हेमरेज उसको बोलते हैं। ये जो हेमरेज है वो पेरेंकाइमल टिश्यूज जो रहती है ब्रेन की, तो उसमें होता है। देन आगे का पैरामीटर यहाँ पे लिखा है extra axialspace. तो extra axialspace क्या होता है? तो पहले जान लो कि इंट्रा एक्सियल स्पेस क्या होता है। तो इंट्रा एक्सियल स्पेस मतलब कि जो ब्रेन की पेरेंकाइमा है, हमने बोला कि नॉर्मल टिश्यूज़ जो रहती है ब्रेन की अंदर की, तो उसको बोलेंगे इंट्रा एक्सियल। और उसके आउटसाइड में मतलब कि उसकी बाहरी और जो भी होगा उसको बोलेंगे extra axialspace. पेरेंकाइमा के आउटसाइड, पेरेंकाइमा की बाहरी और किसी चीज़ का जम जाना, मतलब कि यहाँ पे सीएसएफ हो सकता है, मतलब सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड हो सकता है, ब्रेन का पानी हो सकता है, या फिर खून भी जम सकता है, जिसमें हमने आगे बोला कि subdural haematoma, epidural haematoma, वो सभी होते हैं। उसके अलावा देखें तो यहाँ पे पस भी कलेक्शन हो सकता है, इसमें मवाद भी जम सकता है, जैसे कोई इन्फेक्शन की कंडीशन हो तो उसकी वजह से वहाँ पे मवाद भी जम सक मवाद भी जम सकता है। देन आगे यहाँ पे देखना होता है वेंट्रिकुलर सिस्टम। वेंट्रिकुलर सिस्टम मतलब क्या? वेंट्रिकल्स है वो चार होते हैं, जिसमें दो लेटरल वाले, देन तीसरा वाला थर्ड वेंट्रिकल और फोर्थ वेंट्रिकल, मतलब कि एक जगह है हमारे दिमाग के अंदर जिसमें पानी भरता है। लेटरल वेंट्रिकल्स के जो कोरोइड्स कोरोइडल प्लेक्सस होते हैं वहाँ से निर्मित होता है और फिर वहाँ से वो ड्रेन होता है, ओके, नीचे की ओर, ओके, स्पाइन है उसमें भी और ब्रेन में भी। वेंट्रिकल मतलब कि ऐसे चैम्बर जैसा भाग है हमारे दिमाग का, तो उसमें आ, क्या होता है, उसमें क्या देखना होता है, तो उसमें देखें तो नॉर्मली वो अगर बड़े तो नहीं बन गए। अब बड़े क्यों बनेंगे? आ, तो बड़े इसलिए बनेंगे क्योंकि वो जो नॉर्मली सीएसएफ जो पानी है दिमाग का वो आ, वो अच्छे से बह नहीं रहा। अगर उसमें कहीं पे आ, कोई रुकावट आ गई है तो उसकी वजह से क्या होगा कि वो ऐसे वेंट्रिकल फूल सकते हैं। अभी रुकावट है वो किसी ट्यूमर की वजह से हो सकती है या फिर कोई और कंडीशन की वजह से रह सकती है, हेमरेज की वजह से हो सकती है या फिर कोई इन्फेक्शन की कंडीशन की वजह से भी ऐसे जो आप वेंट्रिकल्स है वो ऐसे बड़े बन सकते हैं। देन यहाँ पे हाइड्रोसिफेलस की कंडीशन क्या होती है, तो हाइड्रोसिफेलस की कंडीशन होती है कि जहाँ पे वेंट्रिकल के अंदर जो पानी भरता है, मतलब सीएसएफ जो है वो बढ़ता रहता है और उसकी वजह से जो दिमाग के अंदर का प्रेशर है वो बढ़ता है, ओके। तो और उसके बाद उसके बाद में वहाँ पे सेरेब्रल एट्रोपी बन सकती है, मतलब कि दिमाग की जो टिश्यूज़ है वो ऐसे सिकुड़ सकती है, तो ये कंडीशन बन सकती है, ओके, जिसको बोलते हैं हाइड्रोसिफेलस, मतलब दिमाग के अंदर पानी का भरना।
देन आगे यहाँ पे रिपोर्ट में देखना होता है midline shift. Midline shift मतलब क्या, तो नॉर्मली देखें तो जो दिमाग का ct scan है उसके बीच में यहाँ से एक लाइन खींचते हैं यहाँ तक, तो उसको बोलते हैं मिड लाइन। ओके, तो यहाँ पे मिड लाइन नॉर्मली कैसे होती है, बीच से होती है। लेकिन अगर कोई कंडीशन है जैसे कि एक साइड के ऊपर कोई ट्यूमर की कंडीशन है या फिर कोई हेमरेज की कंडीशन बन गई है, हिमेटोमा की कंडीशन बन गई है, या फिर किसी और कारण के चलते ये जो लाइन है ओके एक तरफ हो जाता है, ओके दूसरी और चला जाता है, तो उसको बोलेंगे मिड लाइन शिफ्ट। वेंट्रिकल फूल गया है तो उसकी वजह से ये जो लाइन है वो शिफ्ट हो जाती है। देन यहाँ पे हमने यूएसजी वाली रिपोर्ट में डिस्कस किया था एसओएल के बारे में, मतलब स्पेस ऑक्यूपाइड लेजियन के बारे में। तो स्पेस ऑक्यूपाइड लेजियन मतलब क्या कि यहाँ पे कोई हिमेटोमा की कंडीशन, खून जम गया है उसकी कंडीशन तो नहीं है, या फिर जो एब्सेस की कंडीशन बनती है, पस कलेक्शन बन जाता है, मवाद बढ़ जाता है, तो वैसे कोई कंडीशन तो नहीं है, या फिर कोई सिस्ट कंडीशन बन जाती है, सिस्ट बन जाता है, या फिर कोई ट्यूमर की कंडीशन है, ओके, तो इन सभी को बोलते हैं स्पेस ऑक्यूपाइंग लेजियन। तो वो भी देखना रहता है यहाँ पे। तो आई होप आपको इस वीडियो से कुछ जानने को मिला होगा, और बाकी के जो बचे हैं पैरामीटर्स वो हम दूसरे वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you.